तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तो आज हम बात करेंगे हिस्ट्री के निक्स लेच्चर की उसमें हम पढ़ेंगे बंगाल के जितने भी शासक हुए थे उनके बारे में ठीक है चलिए शुरू करते हैं आज का लेच्चर तो बंगाल का नवाब सबसे पहला कौन था आपको याद रखना है मुर्शिद कुली खां ठीक है मुर्शिद कुली खां सबसे पहला नवाब था और इसी करम से आपको यहां तक आठ तक याद रखने होंगे ठीक है फिर सुजाओदीन, सर्फराज खां, अलिवर्दी खां, सुराजुदुला, फिर आपका मीर जाफर, मीर कासीम, मीर जाफर इसी प्रकार से आपको याद रखना है छेमा और आठमा बंदा एक ही है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है नेक्स्ट, आपको क्वश्चन किस प्रकार से आएगा क्वश्चन आता है आपको, पेपर में कि पलासी का यूद कब हुआ था बकसर का यूद कब हुआ था, ओप्शन आपको दिये जाएंगे ठारांसो स्तूंजा, ठारांसो च्पूंजा, ठारांसो च्पूंजा, ठारांसो च्पूंजा, ठारांसो त्रेंसट या सत्रांसो इस परकार से जो भी option आपको दिये जाएंगे तो आपको इसी परकार से यदि आपको पूरी कहानी पता होगी तो ही आप इस प्रकार के question जो हैं वो tackle कर सकते हो चलिए move करते हैं कि कैसे पलासी का युद स्तारा सुस्तूंजा में क्या कारण रहा था इसके बीछे और कैसे कैसे युद ने अपना अंतिम अंजाम तक पहुंचा था ठीक है दोस्तों स्तारा सुस्तूंजा का युद जो था पलासी का युद इसके पीछे क्या कारण था इसके पीछे कारण था सुराजुदुला नवाब जो था बंगाल का तब इसने एक गटना को अंजाम दिया था वो गटना था काल कोठरी की तरास्दी means black hole tragedy इसमें क्या हुआ था कि इसने अंग्रेज्जों के विरुद एक तरास्दी करी थी क्या तरास्दी थी वो इसने अंग्रेज्जों को टोटल 146 अंग्रेज्जों को एक छोटी सी पूरे बंत कमरे जैसी एक कुटिया में बंद कर दिया था ठीक है और इस जैसे ही इसने रात को अंग्रेज्जों को 144 अंग्रेज्जी ब्यक्तियों को बंद करा और जैसे ही सुबा दर्वाजा खोला तो उसमें सिर्फ और सिर्फ 23 बंदे जीवित पाए गए और इसी घटना से अंग्रेज्ज पूरी तरह से सराजु दुल्ला के खिलाप हो गए क्यूंकि पूरे अंग्रेज लगवग 123 बंदे सराजु दुल्ला ने एक ही रात को काल कोट्री में बंद करके मार दिये थे तो ये कारण था तारा सो स्तुन्जा में ये गटना हुई थी अब कॉशन आपको आएगा कि अंग्रेज के खिलाप को लड़ रहा था अंग्रेज्जों के खिलाप लड़ रहा था सराजु दुल्ला नवाव ठेक है और इसका एक सेना पति था उसका नाम था मीर जाफर मीर जाफर ने इसके बिरुद दोखादाड़ी करी अपने ही नवाब के बिरुद और इसी ने इसका रोबट कलाईव का साथ दिया क्यूं दिया विकाउज रोबट कलाईव ने कहा था कि जब भी जे जीतेगा तो इसे सराजु दुल्ला की जगा नवाब बनाएगा मीर जा बाद क्या हुआ कि अंग्रेजों ने इसे नवाब तो बना दिया बट इसी के उत्तरदिकारी मीर कासीम को क्या हुआ उसके साथ अंग्रेज मिल गे बाद तो इसी को मीर जाफर को बाद में रिप्लेस करा मीर कासीम ने देखिए यहाँ पर सात्मा नंबर है मीर कासीम बट फिर मीर कासिन को हटा दे अंग्रेजों ने, फिर इसने विश्वास दिलाया अंग्रेजों को, फिर आठमे नंबर पर मीर जाफर शुरू से शाषन करने लगा, ये भी आपको इस प्रकार से याद रखनी है गड़ना, नेक्स्ट है आपका, बंगाल की राजदानी कहां कहां रही, कैसे कैसे चेंज हुई, सबसे पहले थी डाका, फिर मुर्शीदाबाद, फिर आपका मुगेर, नेक्स्ट आपको क्वेशन आएगा, बकसर का युद्ध कब और किसके और किसके बीच में हुआ था, दो परकार के ह तीन मंदे, बंगाल का नवाब मीर कासिम, ठीक है, अवद के नवाब सूजाओ दुल्ला, फिर मुगल समराथ, आलमशाह दुटिया, तीन मंदे थे, तिकडी थी ये, ठीक है, तिकडी ये कैसे बनी थी, जैसे ही सतना सो स्तुन्जा में मीर कासिम एक वार हार गया था, इसक मीर जाफर के ही बिरुद, इसने शडेंतर करा था, ठीक है, इसी शडेंतर के बाद बैठा था ये मीर कासिम, मीर कासिम से अनवन होगी अंग्रेजों की, विकाउस, ये इसका पहले वाला नवाब, मीर जाफर, जे अंग्रेजों की कठ पुतली था, बट जैसे ही मीर जाफर को बिठाया, अंग्रेज और भी अच्छा सिकंजा इनके उपर कसने लगे, बट मीर जाफर को ऐसा बिल्कुल बरदाश नहीं हो रहा था, ये ऐज एक अठफुतली काम नहीं करना चाह रहा था, तो ही बकसर का युद इसने भाग लिया और इसके अंग्रेजों क विरुद कारवाई करना स्टार्ट करी थी, ठीक है, तो इसके साथ कौन-कौन था, अवद का नवाव, सुजाव दिल्ला और मुगल समराथ, शाह आलम दित्या, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है, नेक्स्ट है आपका अंग्रेजों और मैसूर के संबंद, मैसूर आली का उत्तरदिकारी का नाम में आपको याद रखना है, उसका नाम था टीपू सुल्तान, ठीक है, इसी के उपर क्वश्चन बनते हैं, हैदर आली के उपर ज्यादा क्वश्चन नहीं बनते हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, हैदर आली की मृत्यू कब हुई में सबतंतर ब्रिक्ष लगवाया था और साथ ही ये वंदा जयकोबियन कलब का सदस्य था ये भी आपको अच्छे से याद रखना है और इसी करम में आपको देट्स बाइस याद रखना है और गवर्नार जनल कौन-कौन से थे इनके युद के दोरान ये भी आपको याद तक तरितिय कब हुआ था 1790 से लेकर 1792 तक नेक्स्ट और लास्ट कब हुआ था 1799 में ठीक है ये भी आपको याद रखना है यहाँ पर इस युद में दित्य एंगलो मैसूर युद में टीपू सुल्तान के पिता कौन थे हैदर अली इनके मृत्य हुई थी और लास्ट यु दूसरे में इसका पिता मरा था और लास्ट और चोथे युद में ये खुद मर गया था ठीक है ये भी आपको याद रखना है टीपू सुल्तान के मृत्यू श्री रंग पतनम के आखरी युद यानि चितूर्थ एंगलो मसूर युद के दोरान 1799 में हो गई थी ये भी और टीपू सुल्तान को शेरे मसूर कहा जाता था ये भी आपको इस परकार से याद रखना है नेक्स्ट वांडी वाश का युद आपको प्रिवियस लेच्चर में भी पढ़ाया गया था 1760 में ये युद हुआ था और ये युद में क्या क्या ट्रेटीज हुई थी क्या क संदियां हुई थी ये भी आपको याद रखना है और कब कब हुए थे ये ट्रेटी ये भी आपको याद रखना है जो पहला युद था, अंगलो मसूर युद इसमें ट्रेटी हुई थी मदरास की संदी question आपको इस परकार से आएगा कि मदराज की संदी जो है वो किस यूद में हुई थी तो आपको टिक लगाना है पहले ही Angolo Massor यूद में हुई थी दितियों में क्यों सी हुई थी मेंगलोर की संदी तृतिये Angolo Massor यूद में कौन सी हुई थी श्रीरंग पतनम की संदी, ठीक है नेक्स्ट चलते हैं, हमने पढ़ा पहले पढ़ा बंगाल के साथ अंग्रेजों के संबंध, फिर पढ़ा हमने मैसूर के साथ अंग्रेजों के संबंध अब हम पढ़ेंगे सिख और अंग्रेजों के बारे में, ठीक है सिख दर्म जो भी सिख दर्म था सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रय किसे जाता है सिखों के प्रथम गुरु गुरु नानक जी को ठीक है इन्हें सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रय जाता है और आपको question इस परकार से भी आ सकता है कि सिखों के प्रथम गुरु का नाम बताओ, आपको option होगा, गुरु हर राय, गुरु नानक, गुरु गोबिंद, इसी परकार से आपको question का जवाब आपको tick लगाना है, यदि आपको पता होगा प्रथम गुरु कौन थे, गुरु नानक जी, तो आपको tick यही लगाना है, ट सहबागी बोजनाले की स्थापना भी करी थी, ठीक है, नेक्स्ट वात आती है, गुरु नानक जी, सन 1536 में करतारपुर में इनकी मृत्य हो गए थी, ये भी आपको याद रखना है, और गुरु मुखी लिपी का अरंब, जो है, वो गुरु अंगत जी ने करवाया था, ये पांसो बीगा भूमी दी थी, ठीक है, अकोवर ने दी थी, और इसी भूमी पर जो अभी अमरित सर है, बरतमान में यहाँ पर एक जलाश्य खुदवाया था, और अमरित सर शेहर की स्थापना करी थी, क्वेशन आपको इस परकार से भी आ सकता है कि, अमरित सर जो अभी बर परतमान में नगर है, उसकी स्थापना किसने करवाई थी, तो याद रखना है आपको गुरु रामदास, नेक्स्ट है आपका गुरु अरजुन, जो सिखों के पांचवे गुरु थे, गुरु अरजुन इन्होंने सिखों के धार्मिक गरंत, अधी गरंत की रचना करी थी, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है, पॉइंट आपको वही याद रखना है, जो आपको हाइलाइटेड दिख रहे हैं, ठीक है, बाकि कोई भी लाइन जाद रखने की जुरुरत नहीं है, आपको तीन से चार बार यही पढ़ना है, और इसी से आपका काम जो है, वो कारण जहांगीर ने 1606 में गुरु अर्जुन को मरवाया था, क्योंकि, क्यों मरवाया था, क्योंकि जहांगीर का सबसे बड़ा बेटा कौन था, खुसरो, इसी ने अपने पिता के विरुद बिद्रो करा था, ठीक है, जैसे ही बिद्रो करा था, तो हुआ क्या, जहांगीर पुत्र ने इसको अपने ही पुत्र को अंदा करवा दिया था, दोनों आंखें फोर दी थी, और इसकी सहाइता करे थी गुरु अरजन देव जी ने, और जैसे ही सहाइता करे थी, इनको फांसी पर चड़ा दिया गया था गुरु अरजन को, ठीक है जहां गिर दोरा, next बात करते हैं सिखों के नोमे गुरु, सिखों के नोमे गुरु कौन थे, गुरु तेग बहादर ठीक है, आपको इसी परकार से करम याद रखना है, पहले कौन थे, दूसरे कौन से और question आपको पहले और last का ज़्यादा पूछ जाता है तो आपको फोकस पहले में करना है, और last में करना है पहले गुरु कौन थे, और last कौन थे, ठीक है next बात करते हैं, सिखों के नोमे गुरु, गुरु तेग बहादर इसलाम सभीकार न करने के कारण, औरन जेव ने इनहें भरतमान शीष गंज में गुरु दौरा के निकेट मरवा दिया था ठीक है, next बात करते हैं, last गुरु, दसवे गुरु, गुरु गोविंद की ठीक है, इनका जनम कहां हुआ था? पटना में हुआ था ठीक है, कब हुआ था? 1666 में हुआ था next बात करते हैं, next point की गुरु, गोविंद सिंग, अपने आपको जो है, वो सच्चा पादशा कहा करते थे, ये भी आपको याद रखना है और सिखों के लिए 5 ककार, अनिवारिय है, ये भी आपको याद रखना है कौन-कौन से केश, कंगा, कृपान, कच्छा और कड़ा ये सिखों को, सिखों को अपने साथ रखने की अनुमती इन्होंने दिलवाई थी और जो भी सिखों होते हैं, सिख लोगों को अपने नाम के पीछे सिंग जोनने के लिए इन्होंने ही कहा था ये भी आपको याद रखना है ठीक है लास्ट है पॉइंट 1699 में बसाकी के दिन गुरू गोविंद सिंग ने खालसा पंत की स्थापना करी थी ये भी याद रखना है खालसा पंत की स्थापना करने वाले गुरू, सिख गुरू कौन है आपको उप्शन होगा गुरू नानक, गुरू आर्जन, गुरू हर्ग, गोविंद आपको इस परकार से आ सकते हैं तो आपको टिकल लगाना है गुरू गोविंद सिंग ठीक है आज की वीडियो का लास्ट का क्वेशन है आज की वीडियो में आपको बताना है कि सिखों के पहले गुरू का क्या नाम है सिखों के लास्ट गुरू का क्या नाम है अभी अभी हमने इस वीडियो में डिस्कुस किया उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, विकाउस आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, वीडियो को जादे से जादा बैच्चों में शेयर करें, इ इमाच्छू